नमस्कार, सलाम, NewsClick में आपका स्वागत है। मैं हूं मुकुल सरल। डर लगता है, सवाल करने में डर लगता है, आलोचना करने में डर लगता है। क्या यही है बुलंद भारत की बुलंद तस्वीर? इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ हैं वरिष्ठ पत्रकार परंजॉय गुहा ठाकुरता जी। परंजय लेखक, बुद्धिजीवी, कलाकार, इसको लेकर काफ़ी समय से आगाह कर रहे थे, लेकिन अब उद्योगपति भी कहने लगे हैं कि डर लगता है, आलोचना करने में डर लगता है। बजाज समूह के चेयरमैन राहुल बजाज के बयान को आप किस तरह देखते हैं?
शनि का शनिवार के दिन मुंबई शहर में एक इकोनॉमिक टाइम्स के एक सम्मेलन में राहुल बजाज ने, वरिष्ठ उद्योगपति, पूंजीपति है, अस्सी साल से ऊपर है उनको उम्र, उन्होंने बहुत लोग को आश्चर्य कर दिया क्योंकि मंच में बैठे थे अमित शाह, पीयूष गोयल, Nirmala Sitharaman, और वो उठ के पहला बात कहा कि देखिए, मेरा जो दादाजी थे वो महात्मा गांधी का एक तरह पालित बेटा था, वो जमनालाल बजाज जी का नाम नहीं किया, और ये कहा कि मेरा जन्म से मैं प्रतिष्ठान विरोधी हूँ, मैं एंटी एस्टैब्लिशमेंट हूँ, और ये कहा कि आप पसंद नहीं करेंगे मगर पंडित जवाहरलाल नेहरू मेरा नाम रखा था, नामकरण किया राहुल। तो वहाँ से उन्होंने शुरू किया। फिर उन्होंने पहले पूछा कि सवाल की जगह मेरे को जो कहना है मन में हम कह देते हैं। पहले बोले Pragya Thakur का नाम न करके सब कुछ कह दिया कि ऐसा व्यक्ति को आप टिकट क्यों दिया। और टिकट देने के बाद उन्होंने जब जो भी बात किया उसका कड़ा निंदा किया प्रधानमंत्री, फिर भी वो क्यों आप संसदीय समिति में उनको डाला, फिर उनको निकाल दिया। ये सब कहने के बाद उन्होंने कहा Mohan Bhagwat जी जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का सरसंघ चालक, वो बोला कि लिंचिंग ये एक विदेशी शब्द है, मगर हमारे देश में क्या हो रहा है, और, और, और जो भी इनके खिलाफ ऐसे आरोप है उनको सजा मिला क्या सचमुच। ये सब कहने के बाद उन्होंने कहा माहौल ऐसा बन गया कि लोग डरे हुए हैं। वो बार बार कह रहे कि आप अच्छे काम कर रहे हैं, मगर आपको जो आपके खिलाफ कोई कहने चाहेंगे, कोई टिप्पणी कहेंगे, कोई आलोचना करेंगे, आप पसंद नहीं करते हैं। और ये भी कहा कि हमारे जितने मित्र हैं, जो उद्योगपति है, वो किसी का हिम्मत नहीं है कहने के लिए, मैं कह रहा हूँ। बोलिए ये माहौल बदलना बहुत ज़रूरी है। और ये भी कहा कि यूपीए दो के समय हम किसी को भी गाली दे सकते हैं, हम डरते नहीं हैं। तो इस तरह से जब कहा इन्होंने और कहा कि और किसी किसी का हिम्मत नहीं ऐसा कहना, लोग उनको ताली बजाए। फिर मंच में जब अमित शाह जी बैठे थे और राहुल जी अपने कुर्सी में बैठ गया, उनके ठीक पीछे अमित शाह का बेटा जय अमित शाह बैठा था, ये वीडियो में दिखा दे रहे हैं। उन्होंने कहा देखिए एक माहौल बन गया, एक हवा बन गया, मगर आप जैसे कहा लोग नहीं समझेगा कि हाँ सचमुच भारतवर्ष में अभिव्यक्ति का स्वतंत्रता है। और उन्होंने फिर लंबा चौड़ा अपना विश्लेषण किया कि
नहीं, मैं यही पूछना चाह रहा था कि जैसे मैंने शुरू में जिक्र भी किया कि बुलंद भारत की बुलंद तस्वीर, ये एक नारा था, ये एक स्लोगन था, एक एडवर्टाइज था। बजाज चेतक आप तो खूब अच्छे से जानते होंगे और बता भी सकते हैं। और लेखक, कलाकार, बुद्धिजीवी, एक उद्योगपति जब एक कॉरपोरेट से व्यक्ति खड़ा होकर इस तरह के सवाल करता है तो वो कितना गंभीर होता है, क्योंकि आम उन लोगों की उसको तो ये कह देते हैं कि ये इन्होंने किया, इन्होंने, क्योंकि उद्योगपति पे खोने के लिए बहुत कुछ होता है।
मुकुल जी, मैं आपका आ, आप आपके सवाल का मैं जवाब दे दूंगा, मगर मैं उससे पहले बताना चाहता हूं कि अमित शाह क्या कहा और उसके बाद अमित मालविया ने क्या कहा, हरदीप सिंह पुरी क्या कहा, Nirmala Sitharaman.
ऐसे में वो सवाल उठा रहे हैं, उसे किस तरह देखते हैं? जी।
इसके बाद आपका सवाल मैं जवाब, क्योंकि अमित शाह ने कहा कि साध्वी प्रज्ञा जी जब आ, माफी मांगा, संसद में माफी मांगा, और फिर वो वो थोड़ा कंफ्यूज थे कि राजा गोडसे की बात कर रहे या उधम सिंह की बात कर रहे, और फिर इसके बाद कहा कि नहीं नहीं हम ये एकदम हम हम मानते नहीं हैं, हम बहुत ही आ, बात ऐसा हम कोई उनको समर्थन नहीं देगा। फिर बोला लिंचिंग के बाद, बल पहले भी हुआ था, आज भी हो रहा है, ऐसा नहीं है कि किसी को सज़ा नहीं मिला। और फिर बोला आप डरिए मत, जो मर्जी आप कहने चाहते कीजिए। बोला Modi सरकार को इतना टिप्पणी ऐसा कोई सरकार भी नहीं था। फिर ये सब कहने के बाद नहीं बोला हाँ अगर माहौल ऐसा है तो हाँ हमें माहौल का सुधार लाना बहुत ज़रूरी है। ये सब होने के बाद भारतीय जनता पार्टी का आईटी सेल का अमित मालविया ने ट्वीट किया और क्या किया कि आपका राजनीति कहाँ पे है, wear your political affiliation on your sleeve and don't hide behind inanities like this atmosphere. इसका कहना है सीधा शब्द नहीं, घूम फिर के कह रहे कि राहुल बजाज जी आप कांग्रेस को समर्थन करते हैं। और फिर हरदीप पुरी कहा अलग अलग समाज है, देशों में अलग अलग देश है, ऐसा नहीं है कि हमारे देश जिस तरह से हमारे देश का प्रशासन चल रहा है लोग डरे हुए हैं। आप जैसे कह रहे फिर Nirmala Sitharaman जी वित्त मंत्री, उन्होंने कहा कि आप सवाल उठाइए, आप क्या जानने चाहते हैं, आप जानकारी क्या चाहते हैं, ऐसा नहीं है अपना राय आप दीजिए। मेरा कहना है, आपका सवाल का जवाब मैं अभी दे रहा हूँ। आज बहुत सारे उद्योगपति बहुत दुखी हैं क्योंकि अर्थव्यवस्था में मंदी आए हैं। राहुल बजाज जो क्षेत्र में है दोपहिया वाहन, वो तो बहुत ही बुरी तरह है, वहाँ मांग कम हो गया।
जी।
और आज ज़्यादा से ज़्यादा भारतवर्ष के जितने उद्योगपति पूंजीपति देखते वो सरकार का टिप्पणी सबके सामने नहीं करते हैं, पर्दे के पीछे बहुत कुछ कहने के लिए तैयार है। हर बजट के बाद हर उद्योगपति FICCI, Federation of Indian Chambers of Commerce Industry, CII, ये सरकार का तारीफ करेंगे, बहुत बढ़िया बजट, बहुत बढ़िया बजट। फिर बाद में आप उनसे बात कीजिए, बोलिए नहीं हाँ बहुत बहुत ख़राब है। तो उद्योगपति ऐसे ही होते हैं, वो डरे हुए रहते हैं। उनका आज डर बढ़ गया क्योंकि आयकर विभाग का छप्पा लग सकता है, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट उनके दरवाजे में पहुंच सकते हैं, उनका कहना है। और अगर उन्होंने कुछ भी नहीं किया वो हैरान हो जाता है, हैरेसमेंट हो जाता है। और हम देख रहे हैं जो भी सरकार का खिलाफ कह रहे हैं उनके पीछे ये सारे संस्था लग।
हाँ, जैसे आपने अभी कहा भी कि इसी सवाल को राहुल बजाज के बहुत पॉजिटिव, बहुत सकारात्मक नहीं लिया गया। Nirmala Sitharaman जी तो यहाँ तक कहती हैं कि राष्ट्रीय हितों को नुकसान पहुँचता है, यानी अब सवाल पूछना, आलोचना करना, तो यानी इससे ही साबित होता है कि कितना मुश्किल समय है ये।
ये भी बिल्कुल ठीक कहा Nirmala Sitharaman ने कहा कि आप जो कह रहे सब लोग सुन जाएंगे और ये राष्ट्रहित में नहीं है। <laughs> तो देखिए, आप कहेंगे कि हर नागरिक का मौलिक अधिकार है इस अभिव्यक्ति का स्वतंत्रता, मगर आप किस तरह से कार्रवाई कर रहे हैं? इस तरह से मैं कहता हूँ अमित शाह जी इनसे थोड़ा चतुर है, चालाक है। बोला हाँ, अगर माहौल खराब हुआ इसके सुधार लाना बहुत ज़रूरी है। मैं दो और चीज़ कहना चाहता हूँ। देखिए, राहुल बजाज आज नहीं बहुत साल से उन्होंने ठीक कहा कि उनके मन में जो है वो बोल देते। हर सरकार को उन्होंने टिप्पणी किया, आलोचना किया, और एक तरह से परिवार में भी एक, एक, एक तरह से एक परंपरा है, समझ लीजिए। उनका एक आ, आ, रामकृष्ण बजाज जी भी, वो संजय गांधी जब आपातकालीन समय थे उस समय उनके पीछे लगे थे आयकर विभाग। और मैं दो दो उदाहरण देता हूँ। 2002 गुजरात में हिंदू मुसलमान दंगा के बाद एक CII यानी कि कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के मीटिंग में राहुल बजाज सीधा Modi को कहा कि आपका गुजरात में कौन आएगा निवेश करने के लिए, ये स्थिति है। तो Modi ने जवाब दिया, नहीं नहीं आप ठीक नहीं कह रहे, आप यहाँ बैठ के बहुत कुछ कह रहे हैं, आप गुजरात में आइए, वहाँ लोगों से बात कीजिए, वहाँ पे सब ठीक ठाक है, एक महिला रात दो बजे स्कूटर चला के जा सकते हैं। मगर राहुल बजाज आज नहीं, बहुत साल से ये कह रहे हैं। जब सी एस आर यानी कि कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, राहुल बजाज जी उनको पद्म भूषण मिले हैं, उस समय वो राज्यसभा में सांसद थे, वो अकेला उसका विरोध किया कि हाँ हम देने के लिए तैयार है, हम समाज के लिए देने के लिए बहुत तैयार हैं, हम शिक्षा स्वास्थ्य के लिए, मगर आप कानून बना के आप नहीं कहेंगे हमें देना ही पड़ेगा। ये एक वॉलंटरी काम होना चाहिए। और आखिरी एक और हमें हमें याद है उदाहरण, जब नोटबंदी के बाद बजाज ऑटो का जो एनुअल जनरल मीटिंग होता है, जो हर साल में जो शेयर होल्डर को बुलाए, उन्होंने साफ कहा डीमोनेटाइजेशन इज डिजास्टर। वो जीएसटी को तारीफ किया, मगर डीमोनेटाइजेशन या नोटबंदी का जबरदस्त इनका आलोचना किया। मगर मैं वापस जा रहा हूं आपका जो सवाल में, आज आहिस्ता आहिस्ता मेरा लग रहा है माहौल एक बदल रहे हैं और राहुल बजाज अकेला जो उनका जो हिम्मत है कहने के लिए, जो बाकी उद्योगपति का हिम्मत नहीं है, पर्दे के पीछे सारे उद्योगपति उनको तारीफ करेंगे, ये मुझे पक्का मालूम है।
हाँ, तो यही तो मैं कह रहा था कि जैसे राष्ट्रीय हित का नुकसान बताया जा रहा है, तो क्या अगर हम आपसे कहें कि क्या हम साढ़े चार फीसद जीडीपी को साढ़े चार फीसद ना कहें, और उन्हीं के लोग कह रहे हैं कि वो साढ़े चार भी नहीं है, वो डेढ़ है,
या या दो है। <laughs> और उन्हीं के मतलब जो अरविंद सुब्रमण्यम जो वित्त मंत्रालय में जो आर्थिक सलाहकार थे, जो मुख्य आर्थिक सलाहकार चीफ इकोनॉमिक, उनका ही यही कहना है।
तो मतलब ये है कि आज अब ये स्थिति आ गई है कि अब खड़े होकर कहना ही पड़ेगा, बोलना ही पड़ेगा, है ना, सच को सच कहना ही पड़ेगा। तो दोस्तों, दुष्यंत का एक शेर है कि हिम्मत से सच कहो तो बुरा मानते हैं लोग, तो बुरा मानते हैं तो बुरा मानने दीजिए, लेकिन अब सच कहना ही होगा। शुक्रिया, धन्यवाद।